नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का, स्वागत है आपका study iq education platform में। इस वीडियो में आज हम चर्चा करेंगे default bail की। आपने लॉयर एक्टिविस्ट sudha bhardwaj के बारे में अभी सुना होगा। सुप्रीम कोर्ट ने उनको default bail grant कर दी है, इसको स्टैट्यूटरी बेल भी कहते हैं। इससे पहले बॉम्बे हाई कोर्ट ने भी उनको ये बेल ग्रांट की थी, लेकिन एनआईए ने उसको चैलेंज कर दिया था सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है कि इस तरह की जो बेल होती है वो इंडिफेंसिबल होती है, ठीक है, जब भी वो डिमांड की जाए उसको दिया जाना चाहिए। अगर हम पूरा बेल का प्रोसेस देखेंगे तो आपने देखा जैसे ही कोई पर्सन अरेस्ट होता है तो किस तरह से यहाँ पे पुलिस की ड्यूटी रहती है, या तो उसका जुडिशियल कस्टडी उसमें उसको भेज दे या फिर उसकी पुलिस कस्टडी ले ले, क्योंकि पुलिस के पास 24 घंटे होते हैं, किसी भी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के पास 24 घंटे होते हैं जिसमें उनको एविडेंसेस जो है वो कोर्ट के आगे देने होते हैं। अगर वो असक्षम होती है एविडेंसेस देने में तो फिर वो उसकी कस्टडी जो है वो कोर्ट को सौंप सकती है, खुद रख सकती है। तो एग्जैक्टली यही हुआ था, जब अरेस्ट किया गया तो एक कस्टडी जो है एनआईए ने ली, ओवर the time उनको जेल भेज दिया गया, लेकिन कभी भी चार्जशीट जो है वो पूरी तरह से फाइल नहीं की गई। तो एग्जैक्टली इसी चार्जशीट ना फाइल होने के चलते एक स्टैट्यूटरी बेल का राइट जो है वो मिला हुआ है। तो इस वीडियो में सब जानेंगे किस तरह से ये बेल दी जाती है, क्या प्रोविजंस और कैसे इसको आर्टिकल 21 से सुप्रीम कोर्ट ने लिंक किया है। आपको मेरे हर वीडियो के पीडीएफ्स मिल जाएंगे मेरे टेलीग्राम चैनल पे, आप मुझे at the rate Kapil Sikka Twitter handle पे फॉलो कर सकते हैं। देखिए, sudha bhardwaj के केस में हमने देखा bhima koregaon में को accused थी, यहाँ पे यूएपीए उन पे लगा था। यूएपीए में जो प्रोसिक्यूशन की लिमिट है वो 90 दिन तक रहती है, उसको 180 दिन तक एक्सटेंड किया जा सकता है। अब जब 90 दिन हो गए तो चार्जशीट फाइल नहीं हो पाई थी उनकी, या एनआईए ने चार्जशीट फाइल नहीं की थी, एनआईए को एविडेंसेस नहीं मिले, इसके चलते उन्होंने एक default bail का डिमांड की। लेकिन ये default bail उस समय सेशंस कोर्ट ने नहीं दी थी, तो उन्होंने इसी बात को चैलेंज किया क्योंकि यहाँ पे स्पेशल कोर्ट का जुरिस्डिक्शन लगता है तो सेशन कोर्ट जो है वो इसको विदहोल्ड नहीं कर सकते। अल्टीमेटली प्रोसेस आगे चलता गया और 3 साल के बाद उनको एक स्टैट्यूटरी बेल यानी default bail जो है दी गई। तो अब हम ये जानेंगे एग्जैक्टली default bail होता क्या है। देखिए, ये एक तरह का स्टैट्यूटरी राइट होता है, स्टैट्यूटरी बेल भी इसे कहते हैं, जहां पे कोई भी accused है, अगर पुलिस उसकी <clears throat> अगर पुलिस की कस्टडी में है, जुडिशियल कस्टडी में है और पुलिस वो इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं कर पा रही है, तो फिर ऐसे में उस पर्सन का राइट होता है कि वो कोर्ट के पास जाए और बोले कि मुझे default bail चाहिए। अब ये default bail आपने देखा section 167 clause 2 of code of criminal procedure CrPC से मिलती है। ये सेक्शन जो है वो ये मान के चलता है कि कोई पर्सन बहुत लंबे समय तक जेल में नहीं रह सकता, उसके जो पर्सनल लिबर्टी है वो इन्फ्रिंज नहीं हो सकती, क्योंकि यहाँ पे पुलिस या इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो है वो चार्जशीट फाइल नहीं कर पा रही, तो इसमें उनकी तरफ से एक फॉल्ट है। ज़्यादातर ऑफेंसेस में 60 दिन में दे दिया जाता है या 60 दिन का समय दिया जाता है पुलिस को कि वो एक इन्वेस्टिगेशन पूरी करे और फाइनल रिपोर्ट जो है कोर्ट तक पहुंचा दे। अगर कोई हेनियस क्राइम है, डेथ सेंटेंस है, लाइफ इम्प्रिजनमेंट है, तो उसमें 90 दिन तक का टाइम जो है वो दिया जाता है। यानी 60 दिन और 90 दिन के अंदर अंदर अगर पुलिस इन्वेस्टिगेशन के सारे डॉक्यूमेंट्स, चार्जशीट जो है वो नहीं सबमिट कर पाती कोर्ट में, तो जो एक्यूज्ड है वो कोर्ट से इस लिमिट खत्म होने के बाद एक तरह का default bail demand कर सकता है। इनफैक्ट मजिस्ट्रेट जो है वो भी इससे ज़्यादा रिमांड जो है उस पर्सन की नहीं दे सकते पुलिस को, या जुडिशियल कस्टडी में उसको नहीं रख सकते। और जैसे ही पीरियड खत्म होता है वैसे एक राइट जो है वो स्टैंडिंग राइट बन जाता है बेल को मांगने का, तो वो पर्सन जो है वो या जो भी वो एक्यूज है वो बेल मांग सकता है। अब यहाँ पे एक्यूज, एक्यूज का इंडिफेंसिबल राइट है कि वो एक default bail, compulsive bail या स्टैट्यूटरी बेल, ये तीनों एक ही बात है, ये डिमांड करे। और कोर्ट की यहाँ पे ड्यूटी बन जाती है कि उसके आर्टिकल 21 को देखते हुए उस तरह की बेल देना एक नेसेसिटी है और बेल दे देना चाहिए। इनफैक्ट हर जो पर्सन default bail लेता है वो सीआरपीसी के चलते, सीआरपीसी का चैप्टर 33 है उसके चलते ये बेल उसको मिलती है। लेकिन ये तो हमने नॉर्मल केसेस की बात करी, नॉर्मल लॉज की बात करी। Let us से कोई स्पेशल लॉज है, यूएपीए है या कोई और स्पेशल लॉज, अगर उसके चलते किसी को जेल हुई है, उसके चलते अगर कोई पर्सन अरेस्ट हुआ तो उस केसेस में क्या होगा, क्योंकि हमें पता है जो स्पेशल लॉज होते हैं वो थोड़े से स्ट्रिंजेंट होते हैं। तो ये जो 60 और 90 डेज का टाइम है ये ऑर्डिनरी पीनल लॉ के लिए है। अगर कोई ज़्यादा ज़्यादा कोई ग्रेव ऑफेंस है, कोई ऐसा स्पेशल लॉ का ऑफेंस है, तो उसके केस में पीरियड जो है वेरी करता है। Default bail वहाँ भी मिलती है, पीरियड वेरी करता है। जैसे अगर हम एनडीपीएस एक्ट की बात करें तो 180 दिन का पीरियड होता है, अगर वो एक्सपायर हो जाता है और उसके बाद भी अगर चार्जशीट नहीं फाइल हो पाती तो default bail जो है वो मांगी जा सकती है। अगर पब्लिक प्रोसिक्यूटर ये भी इंडिकेट कर दे कि कोई हम प्रोग्रेस नहीं कर पा रहे हैं, इनफैक्ट अगर पब्लिक प्रोसिक्यूटर ये कहे कि हमें अभी कुछ भी प्रोग्रेस नहीं मिली है, अभी हम कुछ भी ढूंढ नहीं पाए हैं, इंपॉर्टेंट केस है, इसको नहीं छोड़ा जाना चाहिए, तो फिर भी कोर्ट जो है सोच सकता है उस पर्सन को ना सोचने, ना छोड़ने का। लेकिन अल्टीमेटली यही होता है कि इन्वेस्टिगेशन जो है वो वो अगर पूरी नहीं हो पा रही और बहुत लंबा समय चलता जा रहा है तो फिर कोर्ट को अल्टीमेटली default bail का सहारा लेना पड़ेगा। अब यहाँ पे अगर हम यूएपीए की बात करें तो वो भी 90 दिन की लिमिट है। 90 दिन के बाद अगर पब्लिक प्रोसिक्यूटर को लगता है कि इन्वेस्टिगेशन पेंडिंग है और फर्दर कस्टडी की जरूरत है तो वहाँ पे डिमांड की जा सकती है। तो यहाँ पे एक्सटेंशन मिल जाएगा, ठीक है, ऑटोमेटिक नहीं है एक्सटेंशन, इसके लिए एक जुडिशियल ऑर्डर जो है वो लेना पड़ेगा कोर्ट से, पब्लिक प्रोसिक्यूटर को या इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज को ये ऑर्डर निकलवाना पड़ेगा। अब लेकिन नेक्स्ट बात आती है कि जब हम बात करते हैं default bail की, तो क्या एक स्टैट्यूटरी राइट है? तो बिल्कुल हाँ, ये स्टैट्यूटरी राइट है, regardless of the nature of crime. मतलब आपने कोई भी क्राइम किया हो, आप ये default bail जो है expiry of the time, expiry मतलब अगर नॉर्मल केस है तो 60 दिन के अंदर अंदर नहीं चार्जशीट फाइल हुई है, कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट केस है या फिर हम कहें स्पेशल लॉज के केसेस है 180 दिन हो गए, तो जो भी आपके लॉ में टाइम दिया हुआ है जिसके थ्रू आपको या कन्विक्ट किया जा रहा है, एक्यूज किया जा रहा है, तो उसके चलते आप default bail expiry of the time पे क्लेम कर सकते हैं। अब ये स्टिपुलेटेड टाइम जब पूरा हो जाएगा और चार्जशीट नहीं फाइल होगी तो ऐसे केस में default bail बनती है। अच्छा, दूसरी बात आती है दिन कब से गिने जाएंगे। जो पहला दिन रिमांड का होता है वहीं से दिन जो है गिने जाते हैं। Let us से आज किसी को अरेस्ट किया, कल उसको जुडिशियल रिमांड मिल गई, तो उसके 90 दिन के अंदर, 180 दिन के अंदर यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज की ड्यूटी होती है कि वो चार्जशीट फाइल करें।
सिंपल सी बात है। अच्छा, इसमें हाउस अरेस्ट जो है वो नहीं गिना जाएगा। अगर चार पाँच दिन पर्सन हाउस अरेस्ट में रहा है, उसके बाद जुडिशियल कस्टडी में पहुंचा है, पुलिस कस्टडी में पहुंचा है, तो वहीं से टाइम जो है default bail का गिना जाएगा। अब यहाँ पे बात आ जाती है कि default bail एक तरह से राइट है, ये कोई भी पर्सन अगर कस्टडी में है तो उसको मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन अगर ये बात कहीं नहीं है कि लेट अस से आ, किसी पर्सन के नब्बे दिन पूरे हो गए और अभी तक उसकी कोई भी चार्जशीट या फाइल नहीं हुई है, कोई एविडेंसेस फाइल नहीं हुए, तो ये बेल ऑटोमेटिक इन नेचर नहीं है। याद रखिएगा कि नब्बे दिन पूरे हो जाए, सौ दिन पूरे हो जाए, जब तक आप क्लेम नहीं करेंगे, मतलब जब तक यहाँ कोई एक्यूज इसको क्लेम नहीं करेगा तब तक ये बेल नहीं मिलेगी। So it is not an automatic bail कि नब्बे दिन पूरे हो गए, चार्जशीट फाइल नहीं हुई तो चलिए अब आपकी बेल हो गई, ऐसा बिल्कुल नहीं है। क्लेम करना पड़ेगा, श्योरिटी बॉन्ड भरना पड़ेगा। तो एक तरह से जब आप क्लेम करेंगे तो कोर्ट इसको राइट की तरह कंसिडर जरूर करेगा। कोर्ट कहता आया है कि हम इसको फंडामेंटल राइट की तरह कंसिडर कर रहे हैं क्योंकि ये पर्सनल लिबर्टी का इन्फ्रिंजमेंट है। आर्टिकल इक्कीस में अगर किसी पर्सन को आपने अननेसेसरी उसको कन्विक्ट बनाया या फिर आप अननेसेसरी काफ़ी लंबे समय तक उसको डिटेन किया हुआ है और आप उसके डिटेंशन का रीज़न नहीं ढूंढ पा रहे हैं, तो उस पर्सन को सेट फ्री कर देना चाहिए, या अदरवाइज उसका आर्टिकल 21 का क्लियर कट इन्फ्रिंजमेंट है। तो कोर्ट ने बार बार कहा है कि सेक्शन 167 क्लॉज 2 सीआरपीसी में जो है वो तो स्टैट्यूटरी राइट है, लेकिन उसको पावर मिलती है आर्टिकल 21 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन से, क्योंकि 21 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन बात करता है right to life and personal liberty. और कोई भी एक्यूज ऐसा है उसे बहुत लंबे समय तक अगर जेल में रख लिया फॉर नो रीजन, वो उसकी पर्सनल लिबर्टी का इन्फ्रिंजमेंट है, आर्टिकल 21 का इन्फ्रिंजमेंट है। यही देखते हुए sudha bhardwaj को भी यहाँ पे बेल दी गई और इसी तरह से स्टैट्यूटरी बेल की बात जो है वो की जाती है। तो आशा करता हूँ क्लियर हो गया होगा आपको topic default bail, statutory bail का। अच्छा, दूसरी बात है कि हमारे जो प्राइसेस हैं कोर्सेज के फर्स्ट जनवरी से बढ़ रहे हैं, तो परचेज कर लीजिए। इनफैक्ट आज एक बहुत अच्छा टाइम है, twenty percent extra discount plus double validity. तो इतनी सारी चीज़ें तो आपको कभी नहीं मिली होंगी, तो ये ऑफर जो है आज एक्सटेंड कर दिया गया है। आज आप कोई भी ऐसा कोर्स परचेस करते हैं, लेटेस्ट से उसकी अगर तीन सौ दिन की वैलिडिटी है तो आपको यहाँ पे डबल वैलिडिटी मिलेगी, यानी उसके जस्ट एक साल का या तीन सौ दिन का और एक्सटेंशन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो पहली बार ऐसा हो रहा है, तो ये कोर्स के जो बेनिफिट्स हैं या इस ऑफर के बेनिफिट्स ज़रूर अवेल कीजिए। बाकी मिलते रहेंगे अगली वीडियोस में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.